सपाक्स पार्टी के विस्तार के लिए प्रदेश अध्यक्ष सुरेश शुकला सिंगरॉली पहुंचे इस दरान तुरेश शुकला ने भाजपा की केंदर सरकार को आड़े हाथो लेते हुए कहा कि एक्ट के मामले में केंद्र की मोदी सरकार ने सुप्रीम कोट के फैसले को ही बदल दिया जिससे सामाने वर्ग के लोगों को फसा कर जेल भीजा जा रहा है वहीं भाजपा की सरकार में बेरोजगारी चरम पर है सपाक्स पार्टी की प्रदेश अध्यक्ष सूरेश शुकला ने सरकार में बैठी बाजपा और विपक्ष की कांग्रेस सहित सभी पार्टी यों पर जम कर निशान असादा उन्होंने कहा कि भाजपा ने सबका विकास सबका विश्वास का नारा दिया लेकिन भाजपा की 15 साल की सरकार में 30 लाख लोग भी रुजगा रहे हैं केंद्र की मुदी सरकार ने तो सुप्रिम कोट के फैसले को ही बदल दिया और एक्रोसिटी एक्ट लागू कर दिया गया जिससे सामान वर के लोगों को ना जायज जेल में भीजा जा रहा है सबी जातियों को बाट कर अपना शासन चलाने वाली भाजपा अप्रदेश को भी जाती के आदार पर बाटने में लगी हुई है उन्होंने कहा कि सपाक्स की सभी कारकरता एक जोट हो नहीं तो ये जातिगत शड़ेंतकारी सब को गुलाम बना लेंगे इसलिए ऐसी सरकारों के बैकावे में ना आए इस मौके पर बड़ी संख्याने लोगों ने सपाक्स की सदस्ट अगरहन की अधिया सब्सक्राइब कोने इस सदस्ट की मीम हमें की सबबन सब्सक्राइब कि भारत पर्फान मंज़ी को देंगे जो दो अजारा का शत्रा अगस्त को यह जो अध्यादेश को परणिया सुदीव के अध्यादेश को उसमें यह कहा कि अब जमार कोई गभाई क्या हो सकता नहीं कोई भी विट्टिकाद की सब्सक्राइब होता है हाँ पकड़ लेता ऐसा कर लेता तो तुपर उसको गर्फतारी की जाए है सफनी ओना है हमारा तो देश सरी किव आप नियार गरे जाइन के लिये जांट में गर्फतारी के लिए आपका ब्राइट फूचर बुला राहे ए है फ्रम एलन सी दिए यू नवर्चित प्रवाइड इंजिनिरी ने नेस् प्रश्वादियों के गड़ तक जोपड़ी से मेलों तक पकड़न्डियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से उटमीती तक दकन न्यूज आपके हत्त आप देख रहे हैं दकन न्यूज